हेलो दोस्तों मैं स्नेहा फिर से वेलकम करती हूँ आपका अपने चैनल स्नेहा अर्विन कुक बुक में तो आज बनाएंगे हम लोग एगलेस पैनकेक बिना अंडे के भी बहुत ही फलफी सा और सौफ्ट सा पैनकेक बना के रेडी करेंगे बहुत पसंद आएगी आपको जट क्लेस पैनकेक बनाने के लिए एक बड़े से मिकसिंग बोल में सबसे पहले हम और स्फिमन डालेंगे लैंगे 1 फॉर्थ कप के अराउंड पाउडर सुगर उसी के साथ में 1 टी स्पून के अराउंड हमने बेकिंग पाउडर का यूज किया है साथी में हमने हाफ टी स्पू के अराउंड मेल्टेड बटर का और बटर को भी हम हमारे ड्रा इंग्रीडियन्स के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और अब हम यहां पर यूज करने वाले हैं बटर मिल्क का अगर आपके पास बटर मिल्क अवेलेबल नहीं है तो आप वन कप दूद के अंदर दो स पंदरा मिल्क के लिए साइड में रख दीजिए वो अटोमेटिकली करडल होना स्टार्ट हो जाएगा और आपका इंस्टेंट बटर मिल्क बनके रेडी हो जाएगा और अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप डारेक्ट मेरी तरह यूज कर सकते हैं तो यहां पे हम वन क अधिक रखना और नहीं बहुत पतला रखना उसके बाद लेंगे एक नॉन स्टिक पैन या तवा और उसके बीच में अपना बैटर इस तरीके से प्लेस करेंगे हमें इसको फैलाने की बिल्कुल जोरत नहीं है अपनी कंसिस्टेंसी के हिसाब से हमारा पैनकेक अपने आप और अगर पैनकेक नीचे से भी अच्छे से नहीं सिखा हुआ होगा तो भी वो पलटते टाइम फट जाएगा तो इसलिए कोशिश करें कि अच्छे से पैनकेक को सिम पर सिखने दे ताकि हमारा पैनकेक पलटते टाइम बिल्कुल भी ना टूते तो यह देखे हमारा पैनके कितना golden brown color आया है इसी तरीके से अब हम हमारे बाकी सारे pancakes बना के ready कर लेते हैं और अब हम करते हैं हमारे pancake की final garnishing ये हम honey spread करेंगे अच्छे तरीके से अगर आप मीठा बहुत पसंद करते हैं तो आप थोड़ी सी honey की thick layer भी लगा सकते हैं लेकिन मुझे थोड़ा इतना ज़्यादा मीठा पसंद नहीं है तो मैंने हलका हलका सा honey इस तरीके से spread किया है पूरे pancakes के उपर उसके बाद आप चाहें तो यहाँ पर berries का use कर सकते हैं dry fruits का use कर सकते हैं या जो भी और चीज के साथ आपने pancake को serve करना चाहें मैंने यहाँ पर